नमस्कार, अलमोडा विधान सभासे मैं विधायक प्रत्याशिविनोतिवारी, उत्रा खंड के सभी भाई बहनों को नमस्कार करता हूँ, आमा बुबु को पहला करता हूँ आज क्योंकि चुनाव समाप्त हो चुके हैं और हमारी जो दो मांगें बहुत पुरानी थी लगातार हम सरकार पर इन मांगों के मदे नजर दबाव बनाए हुए थे, अब उस पर एतिहासिक और निरनायक लड़ाई करने का वक्त आ गया है और मैं सभी राज्य वासियों से इस लड़ाई में मेरा सहयोग करने, खास कर वीडियो को शेयर करने, मेरे चैनल को जूलने और अगर जरुवत पड़ी तो ग्राउंड पर आकर के जब हम कहेंगे हला बोल करने की आप लोगों से मैं अपेक्षा चाहूंगा तो सबसे पहले, आज मैं दो मांगें जो हमारी बहुत लंबे समय से लंबित थी, ये आप की आवाज थी, हर उतरा खंड वासी की आवाज थी उस आवाज को सरकार के सामने चेताओनी के रूप में रखना चाहता हूं सबसे पहला, उतरा खंड मांगें भूकानून और दूसरा, पुलिस में एज बढ़ाओ, ये जो हमारी दो प्राचीन तम मांगे थी, लगातार आपके बीच मैं इन दो मांगों को ले करके आया हूं और जनता ने बहुत प्यार दिया, आशिरवाद दिया और इशनेह दिया था, और इसलिए क्योंकि बीच मैं आचार संगीताएं थी, हम चुनाओ के कारिकरम में ब्यस्त थे, तो इसी कारण सरकार से हम ये कह नहीं पाए कि आप इस काम को कीजिए, लेकिन अब चुनाओ हो चुके हैं, केवल परिनाम आने की देरी है, और हमारी जो दो मांगें, उत्राखंड मांगें भू कानून, और दूसरी जो हमारी मांग थी, कि पुलिस मां आयू, 23 से बढ़ा करके, 28 साल कर दी जाए, इस पर सरकार को विचार करना होगा, आज मैं इस मुद्दे पर खुल के बात करूंगा, क्या कि सरकार की ओर से, बाद मैं ये सवाल पूछे जा सकते है, कि आपको ये भू कानून क्यों चाहिए, आपको पुलिस मां आयू, 23 से 28 क्यों करनी है, तो हम तरकों के आधार पर, तथ्यों के आधार पर, आज सरकार से ये मांग करेंगे, कि हमें ये दो चीजें आपको करके देनी होगी, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, कि हमें भू कानून की आवशक्ता आज क्यों है, राज जिवासियों, उतरा खंड में भूमी खरिदने संबन्दी जो कानून है, उसमें कोई सीमा नहीं है, यानि बहार का कोई भी व्यक्ति आकर के, बहु बहुआँ के भूले भाले लोगों को, सीधे साधे लोगों को बेयुकू बना कर, बड़े बड़े पलॉट बिस बिस तिस तिस हजार रुपे नाली के हिसाब से खरिद लेते हैं, और क्योंकि जो भूमाफिया है, इनके पास पैसा इतना है, कि तीस हजार रुपे पतास हज जार पे नाली के हिसाब से एकड़ो एकड़ मिलो मिल जमीन एक ही बार में खरीद लेते हैं, और उसके बाद क्योंकि हमारे पहाल की जमीन का बहुत सदुपयोग हो सकता है, हौटी कल्चर में सदुपयोग हो सकता है, और बहुमूल्य खनन में उपयोग हो सकता है, और इसक के महत्तु को कम जान रहे हैं लेकिन जो बड़े-बड़े भूमाफिया हैं वह हमारे यहां की जमीन पर आंक गड़ाए हवा महीं नहीं बैठे हैं तो इसलिए यह लोग इनको नौने-पॉने दामों में खरिद लेते हैं और आज नहीं कल या 10 साल बाद या 20 साल बाद जब ग्लोबल वार्मिंग के कारण प्रदूशन के कारण सहरों में जीना मुश्किल होगा तब इस जमीन के दाम आने वाले समय में करोडों रुपया हो जाएगी और फिर यही भूमाफिया हमारी जम कानून है वो क्या करेंगा व्यों उतराखंड के बहार व्यों से दो जी मालिचला के जादा जमीन थहाएग उलाक्ट की लाकर के कभ्या रोत जादा है और जो बाहर के लोग यहां पर आकर के छेत्रिया संक्रमल फैला रहे हैं उन लोगों पर रोक लग सकती हैं यह निश्चित तौर पर हमारी जो विशेश राजी का हमें दर्जा दिया गया है उसके संब्यधानिक प्राउधानों के अनुखूल भी है दूसरी बात आज मैं आप लोगों से जो कहने वाला हूँ कि पुलिस के आयू में 18 से 23 साल तक आखिरकार क्यूं हम कह रहे हैं कि आयू बढ़ाए जाए देखिए दोस्तों लास्ट पुलिस की भरती 5 या 6 साल पहले आई थी और इसलिए उस भरती में जो व्यक्तिव समय 17 साल क था आज वो 24 साल का हो गया है यानि कई ऐसे युवा भाई बहन हैं जो अपने जीवनकाल में उत्राखंडे पुलिस में भरती होने का सपना तो उन लोगों ने देखा था लेकिन उन लोगों को कभी भी अपने जीवनकाल में वो भरती देने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि जब पहली भरती आई थी तब वो लोग 17 साल के थी अब जब दूसरी भरती आ गई है वो लोग 24-25 साल के हो गया है तो आप ही बताईए ऐसे में उन लोगों का क्या दोश है तो इसलिए हमें दो मांगे कर रहे हैं और बड़े तार की काधार पर कर रहे हैं और आज मैं भू कानून पर श्वेत पत्र जारी नहीं किया यह मैं मान लेता हूं कि भू कानून तभी लाया जा सकेगा जब 10 मार्च के बाद रिजल्ट आएगा नई विधान सबा का गठन होगा लेकिन तब तक एक केर टेकर सरकार यहां पर है और केर टेकर सरकार मान भी लिया कि तो उल्लोगों से मैं सुवेट पत्र लाने की मांग करता हूं कि वो लिखद है कि आने वाले समय में हमारी अगर सरकार बनती है तो सबसे पहला बिल सपत के बाद सबसे पहला कानून और सबसे पहला कोई काम यदि किया जाय Käँ तो भू कानून बनाने का किया जायगा इस ब क्योंकि अब चुनाव संपन हो चुके हैं और केयर टेकर सरकार को यह अधिकार निश्चित तौर पर है कि पुलिस की आयू में वृद्धी करने की शक्ति रखती है तो ऐसे मैं प्रदेश की मुख्यमंतिर धामी जी से में साफ तौर पर और कड़े लबजों में यह बात कहरा चाहता हो कि निश्चित तौर पर उन्हें पुलिस में आयू सीबा बढ़ानी ही पड़ेगी क्योंकि अभी मैं आप लोगों से हाद जोड़ कर प्रार्थना कर रहा हूं डिजिटल माद्यम से प्रार्थना कर रहा हूं अगर आवशक्ता पड़ी तो मैं अपने समर्थों को के साथ ग्राउंड पर भी आऊंगा और आपका जीना मुश्किल कर दिया जाएगा तो इसे आप हलके में मत लिजी मैं फिर कह रहा हूं मैं फ्लावर नहीं मैं फायर हूं और यह बात आप लोगों को याद रखी दी जाए तो आप सभी लोग इस वीडियो को अधिक अधिक सेयर करें चैनल पर पहली बारत सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आने पर लाइक करें भारत माता की जै उत्राखंड के सभी भाई बहन्यों को मेरा फिर से कोटी-कोटी नमस्कार प्रडाम जै देभूमी जै उत्राखंड भारत माता की जै हो